हेलो, नमस्ते टू ऑल ऑफ you. इस वीडियो में हम देखेंगे method of preparation of haloalkane. Okay, और फर्स्ट मेथड हम देखेंगे आज इस वीडियो में by using alcohol and the hydrogen halide. लेकिन सबसे पहले देखो Haloalkane यानी कि क्या, इसको आर एक्स से डिनोट किया जाता है इस फंक्शनल ग्रुप को। देखो आर यानी कि होता है अल्केन और एक्स यानी कि होता है हेलो। हेलो यानी कि क्या, halogens, fluorine, chlorine, bromine, iodine, ये क्या है, हेलोजेंस है। और Haloalkane का दूसरा नाम है Alkyl halide. क्या है, Alkyl halide. तो Haloalkane नहीं तो क्या है, Alkyl halide, एक ही है और उसको हम डिनोट करते हैं आर एक्स से। तो इसको कैसे प्रिपेयर करते, करते हैं, तो फर्स्ट मेथड आज हम देखेंगे। हमें क्या लेना है, अल्कोहल लेना है और अल्कोहल की रिएक्शन हमें Hydrogen halide के साथ करनी है, यानी कि किसके साथ करनी है, Hydrogen halide के साथ करनी है। ओके, यहाँ पर क्या आएगा, हेलो, अ, Hydrogen halide आएगा। क्या आएगा यहाँ पर, क्या आएगा, हाइड्रोजन, Hydrogen halide आएगा। ओके, आप थोड़ी सी ये गलती हो गई है, अ, सुधार कर लो। ओके, ये क्या है, Hydrogen halide. एच यानी कि क्या, हाइड्रोजन, और एक्स यानी कि क्या है, हैलाइड। तो देखो जब इनकी रिएक्शन होती है तो वाटर यहाँ से बाहर निकलता है, यानी कि, अ, वाटर यहाँ से जब बाहर निकलेगा, अब क्या बचा है, सिर्फ आर बचा है और क्या बचा है, एक्स बचा है। तो यहाँ पर क्या मिला हमें, Haloalkane मिला, नहीं तो हम उसका दूसरा नाम क्या है, Alkyl halide. और एक कैसे मिला हमें, हमने अल्कोहल की रिएक्शन Hydrogen halide के साथ की, तो हमें क्या मिला, Haloalkane मिला। ओके, तो सर आप ना मुझे ना कुछ एग्जाम्पल्स बता दीजिएगा। ओके, मैं ना आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ क्या क्या एग्जाम्पल्स है। तीन एग्जाम्पल्स मैं आपको बताऊंगा। अभी क्या करना है, आपको अल्कोहल लेना है, ये प्राइमरी हो या सेकेंडरी हो, आपने लिया। ओके, अब उसकी रिएक्शन आपको एच सी एल के साथ करनी है। हम किसके साथ रिएक्शन कर रहे हैं, Hydrogen halide के साथ कर रहे थे ना। ओके, तो ए एक्स यानी कि क्या, अब हमने लिया है सी एल लिया है, यानी कि हाइड्रोजन क्लोराइड, नहीं तो उसका दूसरा नाम क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। सेम होगा, वाटर बाहर निकलेगा और क्या बचा, अल्काइल क्लोराइड, और क्या बना, क्लोरो अल्केन। यही तो हम देख रहे हैं, Preparation of Haloalkane. इस बार हमने क्लोरो अल्केन बनाया और वाटर बाहर चला जाएगा। लेकिन ना जब प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल होता है ना, ओके, तो ना हमें Z N C L two लिखना पड़ता है। अनहाइड्रस Z N C L two यहाँ पर लेने की जरूरत है। कब, जब प्राइमरी एंड सेकेंडरी अल्कोहल होगा तभी लेना है, याद रखिए। Sir Z N C L two का काम क्या है, Z N C L two एक लेविस एसिड का काम करता है। एक क्या हेल्प करता है, break R O bond of alcohol. ये जो अल्कोहल में आर और ओ, ये जो बॉन्ड है ना, इस अल्कोहल में, इस अल्कोहल में जो आर और ओ का बीच के जो बॉन्ड है उसको ब्रेक करने का काम Z N C L two करता है। लेकिन क्या होगा अगर हमने टर्शरी अल्कोहल यहाँ पर लिया तो क्या हमें अनहाइड्रस ZnCl2 की जरूरत होगी? नो, इसका आंसर रहेगा no. Why? Due to the high reactivity of the tertiary alcohol. Tertiary alcohol की काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिविटी है, यानी कि बहुत जल्दी वो रिएक्ट हो जाता है, यानी कि ZnCl2 is not use in the reaction of the tertiary alcohol. तो आपको अनहाइड्रस ZnCl2 कब लेना है? जब primary and the secondary alcohol होगा तभी आपको लेना है। टर्शरी जब अल्कोहल रहेगा सो वहाँ पर आपको नीड नहीं है। अब देखो H C L Z N C L two के साथ जब यूज़ करते हो तो उस प्रोसेस को आप कहेंगे Grooves processe. क्या कहेंगे? Grooves processe. तो हम कह सकते हैं देखो एच सी एल यूज हुआ है with anhydrous Z N C L two, तो ये कौन सी प्रोसेस है? Grooves processe है। और एक बात important, mixture of H C L and the anhydrous Z N C L two known as the Lucas reagent. क्या है? Lucas reagent कहते हैं। ओके, आई होप ये समझ गए होंगे, इसको याद रखिएगा। हम ना जे डबल ई नीट और आपके सी ई टी और बोर्ड के हिसाब से चल रहे हैं, ये सी बी एस ई वालों को भी मददगार है, हेल्पफुल है। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे हम। इस बार हमने क्या बनाया? क्लोरो अल्केन बनाया। चलो अभी क्या बनाते हैं हम, थर्ड एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर, और इस बार हम क्या लेंगे? Hydrogen ब्रोमाइड लेंगे। क्या लेंगे? Hydrogen ब्रोमाइड, नहीं तो हाइड्रोब्रोमिक एसिड लेंगे। तो देखो अल्कोहल की रिएक्शन हमने एच एक्स, एक्स अभी हमने क्या लिया है? बी आर लिया है। तो यहाँ पर क्या होगा, वही वाटर यहाँ से बाहर निकलेगा और क्या मिला? अल्काइल ब्रोमाइड, नहीं तो क्या मिला? ब्रोमो अल्केन मिला। ओके, दो पॉइंट याद रखो। वाइल प्रिपेयरिंग अल्काइल ब्रोमाइड, जब आप अल्काइल ब्रोमाइड बना रहे हो, ओके, 48% एच बी आर यूज किया जाता है। किसके साथ? Little H two S O four के साथ। कितना एक कितना एच बी आर यूज किया जाता है? 48% with H two S O four. और H two S O four क्या है? कैटलिस्ट है, का क्या काम करता है यहाँ पर। ओके, और एक दूसरा पॉइंट, ये एच बी आर ना लेबोरेटरी में हमें बनाना पड़ता है। ये कैसे बनाते हैं? तो हम ना H two S O four लेते हैं, concentrate, concentrated H two S O four लेते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड लेते हैं। ओके, और H two S O four की रिएक्शन हम के बी आर के साथ करते हैं। क्या किसके साथ करते हैं? के बी आर के साथ करते हैं। तो देखो A H two S O four, A acid क्या देगा? एच देता है। ओके, और के बी आर क्या देगा? बी आर देगा। तो हमें क्या मिला? एच बी आर मिला। ओके, नहीं तो कैसे किया जा सकता है? H two S O four की रिएक्शन आप एन ए बी आर के साथ करो। किसके साथ? एन ए बी आर। तो देखो H two S O four क्या देगा? एच देगा। ये बी आर क्या देगा आपको? एन ए बी आर क्या देगा? बी आर देगा। तो क्या मिला? एच बी आर मिला। और यही तो हम चाहते हैं। तो H B R can be prepared in situ by concentrated H two S O four on K B R और एन ए बी आर। जब H two S O four की रिएक्शन के बी आर नहीं तो एन ए बी आर के साथ करते हैं तो हमें एच बी आर मिलता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे।
नेक्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखो एच आई का है। ओके, अभी हमें क्या लेना है, एच आई लेना है, हाइड्रोजन आयोडाइड लेना है। तो देखो अल्कोहल की रिएक्शन हाइड्रोजन आयोडाइड यानी कि hydrogen halide के साथ की है हमने। हैलाइड अभी हमारा कौन है, आयोडाइड है। तो यहाँ पर हमें क्या, एच टू ओ बाहर जाएगा, अल्काइल आयोडाइड नहीं तो Haloalkane मिलेगा। और एक बात याद रखो, ये alkyl while preparing alkyl iodide, जब आप अल्काइल आयोडाइड बना रहे होते हो तो क्या किया जाता है, एन ए आई और के आई, क्या एन ए आई और के आई, क्या N A I and K I किसके साथ यूज किया जाता है, एन ए आई नहीं तो के आई किसके साथ यूज किया जाता है, H three P O four यानी कि क्या फॉस्फोरिक एसिड के साथ रिएक्शन की जाती है। तो हमें क्या मिलता है, एच आई मिलता है। क्या मिलता है, ए एच आई मिलता है। सर कैसे, देखो एन ए आई ये क्या है, एन ए, ये क्या है, एन ए आई और H three P O four. देखो ये एन ए आई क्या देगा, आई देगा, एच थ्री ओ फोर क्या देगा, एच देगा। तो क्या मिला हमें, एच आई मिला। नहीं तो क्या हम के आई की reaction H three P O four के साथ करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ए आई देगा और ए क्या देगा, एच देगा, और हमें क्या मिला, हाइड्रोजन आयोडाइड मिला। यही तो है। फिर से एक बार पढ़िएगा आप, while preparing alkyl iodide N A I नहीं तो के आई किसके साथ रिएक्ट किया जाता है, 95% एच थ्री पी ओ फोर के साथ यानी कि फॉस्फोरिक एसिड के साथ यूज किया जाता है। तो हमें क्या मिलता है, एच आई मिलता है। हमें क्या मिलता है, एच आई मिलता है। बस इतने ही एग्जाम्पल और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पॉइंट्स हम याद रखेंगे, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी हम देखेंगे order of reactivity of alcohol. क्या अल्कोहल की रिएक्टिविटी क्या होती है, तो टर्शरी अल्कोहल बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, बाद में सेकेंडरी अल्कोहल और लास्ट में क्या प्राइमरी अल्कोहल। सर ऐसा क्यों, देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखो ये टर्शरी अल्कोहल है। ये कौन सा अल्कोहल है, टर्शरी अल्कोहल है। क्यों, क्योंकि ये ओ एच इस कार्बन को अटैच है और ये कार्बन फर्दर 1 2 3 कार्बन के साथ अटैच है। अब देखो क्या होता है, हमने, हमें पता है हम आर ओ एच लेते थे और यहाँ पर एच एक्स लेते थे और यहाँ से क्या टूट कर निकल जाता था, ओ एच निकल जाता है ना, आर, आर के बाजू में जो ओ एच है वो क्या होता है, निकल जाता है। तो देखो ए ओ एच भी निकलेगा, जब निकलेगा तब कार्बन के ऊपर प्लस चार्ज आएगा। प्लस चार्ज यानी कि क्या, उसके ऊपर अभी इलेक्ट्रॉन की कमी है, उसने इलेक्ट्रॉन क्या किया है, डोनेट किया है, जो डोनेट करता है उसके ऊपर प्लस आते हैं। तो यहाँ पर अभी कार्बोकैटायन बना है, क्या बना है, कार्बोकैटायन बना है। तो देखो एक कार्बोकैटायन को स्टेबल करने का काम ये सब आर ग्रुप करेंगे, यानी कि अल्काइल ग्रुप क्या करते हैं, अपने अपने इलेक्ट्रॉन कार्बन की तरफ शिफ्ट करते हैं। देखो मैंने एरो से यहाँ पर डिनोट किया ऐसे, ओके, तो उसको हम इंडक्टिव इफेक्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? Inductive effect. अगर कोई स्पीसीज, अगर कोई स्पीसीज इलेक्ट्रॉन ऐसे डोनेट करती है, शिफ्ट करती है, तो उसे हम प्लस आई इफेक्ट कहते हैं, इंडक्टिव इफेक्ट करते हैं। और यहाँ पर तीन ग्रुप इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, यानी कि तीन, तीन ग्रुप यहाँ पर, अ, इंडक्टिव इफेक्ट दिखा रहे हैं, तो एक कार्बोकैटायन क्या है? स्टेबल है। तो याद रखो टर्शरी कार्बोकैटायन ये सबसे स्टेबल होता है। कौन सा? टर्शरी कार्बोकैटायन क्या होता है? स्टेबल होता है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर सिर्फ दो ही आर ग्रुप है, वो दो ही आर ग्रुप इसको इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, लेकिन एक एच ग्रुप है यहाँ पर। सेकेंडरी अल्कोहल में क्या है? एक, ये क्या है? सेकेंडरी अल्कोहल है। इस सेकेंडरी अल्कोहल में क्या है? सिर्फ एक दो ही ग्रुप है जो प्लस आई इफेक्ट दिखा रहे हैं और एक माइनस आई इफेक्ट दिखाता है। ये Hydrogen क्या करता है? इलेक्ट्रॉन नहीं देता, इलेक्ट्रॉन लेता है। तो इसलिए यहाँ पर तीन दे रहे हैं, ये स्टेबल है, यहाँ पर सिर्फ दो ही लोग दे रहे हैं। और प्राइमरी अल्कोहल में देखो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक ही ग्रुप इलेक्ट्रॉन दे रहा है और लेकिन दो एच ग्रुप अपने तरफ इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं, यानी कि ये हाईली अनस्टेबल है। ये क्या है? हाईली अनस्टेबल है। I hope आप समझ गए होंगे। तो इससे हम क्या पता लगा सकते हैं, कार्बोकैटायन, जब कार्बोकैटायन यानी कि क्या, कार्बन के ऊपर प्लस चार्ज। तो देखो एक है टर्शरी कार्बोकैटायन, देखो ना वन टू थ्री कार्बन के साथ जुड़ा है, इसलिए टर्शरी कार्बोकैटायन स्टेबल होता है। बाद में नंबर आता है देखो सेकेंडरी कार्बोकैटायन का, किसका आता है? सेकेंडरी, और लास्ट में किसका आता है? प्राइमरी कार्बोकैटायन का। यहाँ पर स्टेबिलिटी में, अ, सीक्वेंस वाइज यहाँ पर क्या आ जाता है? सीक्वेंस आ जाता है। ओके, हाँ, अब देखो और एक लास्ट वाला पॉइंट हम देखेंगे। अगर ये नहीं समझ में आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, क्योंकि मैं काफ़ी फास्ट पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि अभी ये लगभग बारह मिनट की वीडियो हो चुकी है। ओके, अगर नहीं समझ में आता तो बाद में अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करूँगा। अभी हम देखेंगे order of reactivity of hydrogen halide. तो Hydrogen halide देखो, हम आर ओ एच और एच एक्स की रिएक्शन करते हैं तो वाटर बाहर निकलता है। तो देखो ये बॉन्ड इनके बीच का जल्दी ब्रेक होना चाहिए, तो जो बॉन्ड लेंथ जिसकी बड़ी होगी वो जल्दी ब्रेक होगा। ओके, क्या जिसकी बॉन्ड लेंथ सबसे बड़ी होती है वो क्या होता है? जल्दी ब्रेक होता है। कहीं तो लिख कर लीजिएगा, ओके, नहीं तो याद रखिएगा। तो देखो जैसे जैसे हम पीरियोडिक टेबल में नीचे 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 जाते हैं तो एटॉमिक साइज बढ़ती है। तो यहाँ पर fluorine, chlorine, bromine, iodine, iodine नीचे तो आयोडीन का साइज सबसे बड़ा होगा। देखो मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है, ओके, और एक है एच है, तो इनके बीच का बॉन्ड लेंथ इतनी बड़ी है। देखो बाद में थोड़ा सा बी आर, बी आर का क्या होगा, थोड़ा सा एटॉमिक साइज कम होगा। ओके, तो इनके बीच की बॉन्ड लेंथ देखो इतनी है और इनके बीच में देखो इतनी है। तो जल्दी कौन ब्रेक होगा, जिसकी बॉन्ड लेंथ बड़ा होता है, तो एच आई जल्दी ब्रेक होगा, बाद में नंबर आएगा एच बी आर का और बाद में आएगा एच सी एल का। I hope आप समझ गए होंगे। वीडियो काफ़ी लंबी खींच रही है, मैं यहीं पर स्टॉप करना चाहूँगा और आपको कोई डाउट रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you, bye bye.